कि डायरेक्ट सेलिंग के बिजनेस को एक स्कैम कहा गया है। इनकम का क्या ऐसा जरिया हो जहां लोगों की इनकम से आपको इनकम आने वाली हो। अब प्रश्न ये उठता है कि डायरेक्ट सेलिंग इंडस्ट्री में किस किस व्यक्ति को आना चाहिए। डायरेक्ट अपने कंज्यूमर तक पहुंचाएंगे ताकि हमारी मार्केटिंग कॉस्ट। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं डॉक्टर अमित माहेश्वरी और आप सभी का स्वागत करता हूं आज के इन्फॉर्मेटिव वीडियो में। फ्रेंड्स, अक्सर मैं डायरेक्ट सेलिंग, MLM या network marketing के कॉन्सेप्ट पर बात करने से बचता हूं। मैं कोशिश करता हूं कि इस विषय पर बात ना करूं, लेकिन बहुत सारे लोगों का हमारे ऑफिस में कॉल आ रहा है, युवाओं का कॉल आ रहा है कि सर ये बताओ डायरेक्ट सेलिंग करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए, या किस व्यक्ति को डायरेक्ट सेलिंग करनी चाहिए, या MLM तो बहुत बड़ा स्कैम है, इसके बारे में बहुत सारी बुराइयां हमने सुनी हैं, MLM में लोग डूब जाते हैं, MLM में लोग बहुत अधिक पैसा कमा लेते हैं, या MLM में लोग बर्बाद हो जाते हैं, या MLM की वजह से लोगों के रिलेशन ख़राब हो जाते हैं, या MLM की वजह से बहुत सारे लोगों के सपने साकार हो जाते हैं। तो बहुत सारे लोगों के ऐसे प्रश्नों को देखते हुए मेरे टीम ने मुझे कहा कि सर इस विषय पर वीडियो ज़रूर बनाएं, क्योंकि आज बहुत सारे लोग इसके बारे में सटीक जानकारी चाहते हैं कि हमें क्या करना चाहिए और क्या सच में ये स्कैम है या ये एक तरीका है अपने सपनों को साकार करने का। तो आइए इसी विषय पर हम बात करते हैं। MLM को अलग अलग नामों से जानते हैं, MLM, direct selling, network marketing, या कुछ लोग इसको टीम बिल्डिंग प्रोग्राम बोलते हैं, कुछ लोग इसको स्कैम बोलते हैं। लेकिन हम बा, बात करते हैं डायरेक्ट सेलिंग क्या है, network marketing क्या है। network marketing को समझने से पहले ना हमें एक बिजनेस के कॉन्सेप्ट को समझना बहुत ज़रूरी है कि बेसिकली एक बिजनेस कैसे काम करता है, क्योंकि network marketing भी अपने आप में एक बिजनेस है। तो आइए सबसे पहले समझते हैं कि बिजनेस का जो मॉडल है वो कैसे काम करता है। देखिए, एक बिजनेस में जहां पर बहुत सारे प्रोडक्ट्स में हम डील करते हैं, वहां पर सबसे पहला जो काम है वो है मैन्युफैक्चरर का। एक मैन्युफैक्चरर किसी भी प्रोडक्ट की मैन्युफैक्चरिंग करता है और मैन्युफैक्चरर की रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है कि कंज्यूमर तक वो प्रोडक्ट पहुंचे, जिसके लिए उसको बहुत बड़ा पैसा मार्केटिंग पर खर्च करना पड़ता है, जिसकी वजह से उसकी डिमांड जनरेट होती है। डिस्ट्रीब्यूटर मटेरियल लेता है, डिस्ट्रीब्यूटर से होलसेलर मटेरियल लेता है, होलसेलर से रिटेलर मटेरियल लेता है, क्योंकि डिमांड जो है ना वो रिटेलर पूरी करता है और रिटेलर से कंज्यूमर तक वो प्रोडक्ट पहुँचता है। मैन्युफैक्चरर से कंज्यूमर तक प्रोडक्ट के पहुंचने में ना एक बहुत बड़ा बिजनेस साइकिल इन्वॉल्व होता है, जहां पर बहुत ज़्यादा ऑपरेटिंग कॉस्ट आती है। अब डायरेक्ट सेलिंग बिजनेस कैसे काम करता है इस बारे में बात करते हैं। डायरेक्ट सेलिंग बिजनेस भी एक उसी तरह से बिजनेस है जैसे एक मैन्युफैक्चरिंग का बिजनेस होलसेल, रिटेल और कंज्यूमर तक अपने प्रोडक्ट को पहुंचाता है और प्रोडक्ट को प्रमोट करने के लिए बहुत पैसा मार्केटिंग पर खर्च करता है। लेकिन जो डायरेक्ट सेलिंग है वो सेम कॉन्सेप्ट काम करता है। वो क्या कहते हैं कि हम एज ए मैन्युफैक्चरर किसी भी प्रोडक्ट की मैन्युफैक्चरिंग कर रहे हैं ना, तो हम उसके लिए कोई मार्केटिंग नहीं करेंगे, हम कोई डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क अलग से नहीं बनाएंगे, हम वो मटेरियल होलसेलर को नहीं देंगे, हम वो मटेरियल आगे चल के रिटेलर को नहीं देंगे, हम वो material as a manufacturing unit direct अपने कंज्यूमर तक पहुंचाएंगे, ताकि हमारी मार्केटिंग कॉस्ट, हमारी डिस्ट्रीब्यूशन कॉस्ट, हमारी होलसेल कॉस्ट, हमारी रिटेल कॉस्ट, ये सारी बच जाए।
और ये जो बीच का बेनिफिट है सारा का सारा, मैं कहता हूँ कोई प्रोडक्ट दस रुपये की मैन्युफैक्चरिंग होती है और कंज्यूमर तक सौ रुपये तक पहुँचता है, इसका मतलब नब्बे रुपये की जो कॉस्ट है वो इन सभी चीज़ों पर कॉस्ट इन्वॉल्व है। डायरेक्ट सेलिंग बिजनेस में या multi level marketing business में कंपनी कहती है कि हम अपने प्रोडक्ट को डायरेक्ट कंज्यूमर को देंगे और अपने ही कंज्यूमर को अपना डिस्ट्रीब्यूटर भी बना देंगे। मतलब जो कंज्यूमर है वही प्रोडक्ट का डिस्ट्रीब्यूटर भी है। मैन्युफैक्चरिंग कंपनी अपने कस्टमर को प्रोडक्ट देती है और वही प्रोडक्ट डिस्ट्रीब्यूशन के नेटवर्क में उसी व्यक्ति द्वारा आगे चलाया जाता है। इसको बोलते हैं पावर ऑफ रिकमेंडेशन। मतलब आपको क्या करना है, एक प्रोडक्ट का इस्तेमाल करना है, प्रोडक्ट को यूज़ करना है और यूज़ करके अगर आप सेटिस्फाइड हैं तो उसको आपको रिकमेंड करना है। जब आप बहुत सारे लोगों को रिकमेंडेशन करेंगे तो आपके रिकमेंडेशन से सेल आएगी और जो सेल आपके रिकमेंडेशन से आएगी उसका इंसेंटिव आपके अकाउंट में ट्रांसफ़र हो जाएगा। ये डायरेक्ट सेलिंग कंपनी कहती है या MLM कंपनी कहती है। उसके लिए वो multi level marketing का कॉन्सेप्ट कैसे करती है? जैसे मान लीजिए आपने एक प्रोडक्ट खरीदा और खरीदने के बाद आपने किसी व्यक्ति को रेफरेंस दिया। जब आपने रेफरेंस दिया तो आपका डिस्ट्रीब्यूशन मार्जिन डायरेक्ट आपके अकाउंट में आ गया। फिर आपने किसी और व्यक्ति को रेफरेंस दिया तो उसने भी आपसे प्रोडक्ट खरीदा आपके लिंक से, रेफरेंस से, उसका डिस्ट्रीब्यूशन मार्जिन भी आपके अकाउंट में आ गया। अब ये व्यक्ति भी सेम यही काम करेगा। अब डायरेक्ट सेलिंग को मल्टी लेवल क्यों बोलते हैं? क्योंकि इस लेवल पर तो आपने अर्निंग ले ली, इस लेवल पर जब इस व्यक्ति को इनकम आएगा तो कुछ परसेंटेज आपको भी आएगा। इसका मतलब जितने ज़्यादा नंबर ऑफ लेयर्स बनती जाएंगी उतनी ज़्यादा इनकम आपको आती जाएगी। इसी बात को लेकर लोगों के मन में बहुत बड़ा भ्रम भी है कि हमें network marketing करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए, या हम कैसे ट्रैक करेंगे कि हमारी इनकम कितनी हो रही है। तो मैंने आपको बताया कि बिजनेस मॉडल जैसे ट्रेडिशनल बिजनेस मॉडल काम करता है वैसे ही डायरेक्ट सेलिंग का बिजनेस मॉडल काम करता है। इसको स्कैम क्यों कहती है ये बात भी मैं आज आपको यहाँ प्रूव करके बताऊंगा। सिर्फ फर्क इतना है कि जो traditional method of distribution channel है यहाँ पर वो ब्रेक कर दिया जाता है। एक मैन्युफैक्चरर डायरेक्ट कंज्यूमर के लिंक में रहता है और कंज्यूमर ही मटेरियल का डिस्ट्रीब्यूशन करता है, जिसकी वजह से सारी कॉस्ट बचती है और वही कॉस्ट प्रॉफिट के रूप में अपने डायरेक्ट सेलर्स को दे दिया जाता है। अब प्रश्न ये उठता है कि डायरेक्ट सेलिंग इंडस्ट्री में किस किस व्यक्ति को आना चाहिए, कौन से ऐसे लोग हैं जिनको डायरेक्ट सेलिंग करनी चाहिए। तो पहली बात मेरी ध्यान से समझ लीजिएगा, बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिनकी इनकम लिमिटेड है, मतलब उनके पास इनकम का एक ही सोर्स है और वो इनकम भी आने वाली एक फिक्स इनकम है जिससे उनके खर्चे पूरे नहीं हो रहे हैं या अपने सपने जो उनके हैं वो पूरे नहीं हो रहे हैं। तो अगर आपकी लिमिटेड इनकम है और आप अपनी लिमिटेड इनकम को अनलिमिटेड इनकम बनाना चाहते हैं, मतलब आपको लगता है कि आप अच्छा एफर्ट कर सकते हैं, अच्छी मेहनत कर सकते हैं, अच्छा सर्कल डेवलप कर सकते हैं, अच्छी टीम बिल्ड कर सकते हैं, तो आप अपनी अनलिमिटेड इनकम को डायरेक्ट सेलिंग के जरिए अनलिमिटेड इनकम में कन्वर्ट कर सकते हैं। नेक्स्ट, बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनकी जॉब है ना अनसिक्योर्ड है, उनको लगता है कि कभी भी मेरी जॉब छूट सकती है या मैं एक तरह से बेरोजगार हो जाऊंगा। तो ऐसे व्यक्तियों को डायरेक्ट सेलिंग करनी चाहिए ताकि उनके पास इनकम का एक ऐसा जरिया हो जहां लोगों की इनकम से आपको इनकम आने वाली हो। और डायरेक्ट सेलिंग कॉन्सेप्ट भी यही है कि आप काम करेंगे तब भी पैसा आएगा, आपके लोग काम करेंगे तब भी पैसा आएगा। फाइन। या आपके ड्रीम बहुत बड़े हैं, आप बिग ड्रीमर हैं, आपको लगता है कि मेरे पास अपनी खुद की बड़ी गाड़ी होनी चाहिए, मैं इंटरनेशनल ट्रिप करूं, मेरा स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग बिल्कुल डिफरेंट होना चाहिए, मेरा खुद का घर बहुत आलीशान होना चाहिए, आपका सोशल सर्कल बहुत बढ़िया होना चाहिए। तो ऐसे लोग जो बिग ड्रीमर हैं, अपने बड़े बड़े सपनों को साकार करना चाहते हैं, वो भी डायरेक्ट सेलिंग करते हैं। अगर आप लोगों से मिलना पसंद करते हैं, आपको लगता है कि आपको बहुत खुशी होती है नए नए लोगों से मिलना, तो आप भी डायरेक्ट सेलिंग कर सकते हैं, क्योंकि डायरेक्ट सेलिंग का जो बिजनेस है वो है ही लोगों से मिलने का बिजनेस, लोगों से मिलने का बिजनेस, लोगों को रिकमेंडेशन करने का बिजनेस और उनको अपनी टीम में जोड़कर मोटिवेटेड रखते हुए एक सपने को साकार करने का बिजनेस है। नेक्स्ट, अगर आप रिजेक्शन को फेस कर सकते हैं, क्या होता है फ्रेंड्स डायरेक्ट सेलिंग में ना, जब आप किसी व्यक्ति से किसी प्रपोजल को डिस्कस करते हैं ना, तो लार्ज नंबर ऑफ रिजेक्शन होता है। एक रेशो देखी गई कि 10 में से 9 लोग आपको रिजेक्ट करते हैं और एक लोग आपको स्वीकार करता है, एक व्यक्ति। तो यहाँ पर रिजेक्शन का जो रेशो ना बहुत ज़्यादा है। अगर आप रिजेक्शन को झेलने के लिए तैयार हैं, रिजेक्शन से आपका मनोबल नहीं टूटता है या रिजेक्शन से आप अपने आप को फेलियर नहीं मानते हैं, तो डायरेक्ट सेलिंग बिजनेस आपके लिए है। उसके अलावा अगर आप फास्ट लर्नर हैं, कहते हैं ना कि जितने ज़्यादा लोगों से मिलेंगे उतनी ज़्यादा बातें सीखने का मौका मिलेगा। अगर आप फास्ट लर्नर हैं तो डायरेक्ट सेलिंग का बिजनेस आपके लिए है। और अगर आप एक लिमिटेड इन्वेस्टमेंट से कोई बिजनेस शुरू करना चाहते हैं तो डायरेक्ट सेलिंग का बिजनेस आपके लिए। अगर आप लिमिटेड इनकम के साथ बिजनेस करते हैं और आप नेटवर्क को स्ट्रांग बना सकते हैं या अपनी एक बहुत बड़ी टीम बिल्ड कर सकते हैं, तो आप अनलिमिटेड इनकम कमा सकते हैं। डायरेक्ट सेलिंग का बिजनेस आपके लिए है। अब प्रश्न ये उठता है, अगर ये सारी बातें हैं और डायरेक्ट सेलिंग का बिजनेस आपके लिए है और डायरेक्ट सेलिंग का बिजनेस बहुत अच्छा है, तो ऐसा क्यों है कि डायरेक्ट सेलिंग के बिजनेस को एक स्कैम कहा गया है? फ्रेंड्स देखिए, हर इंडस्ट्री में ना हर कंपनी अलग अलग तरीके से परफॉर्म करती है। बहुत सारी कंपनी इस वादे के साथ आती है कि आपको करोड़पति बना देंगे, आपके बड़े बड़ी गाड़ियां होंगी, आपके बड़े बड़े बंगले होंगे, आप इंटरनेशनल ट्रिप कर रहे होंगे, आपको कुछ नहीं करना, सिर्फ आपको हमारी कंपनी को ज्वाइन करना है। फ्रेंड्स, बहुत सारे इस तरह के स्कैम होते हैं जहां पर आपको ऐसा लगता है कि मुझे कुछ नहीं करना और कंपनी मेरे लिए सब कुछ करके देगी। ऐसी कंपनी बड़े बड़े स्कैम्स कर रही होती है। या कुछ कंपनी आपकी मनी को मल्टीप्लाई करने का काम करती हैं कि आप दस हज़ार रुपये लगाएंगे तो आपको पाँच लाख रुपये मिलेंगे, दस लाख रुपये मिलेंगे, आप करोड़ों करोड़पति बन जाएंगे। या कुछ कंपनीज जितना सेल कर रही हैं और उसमें जितना कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन है उसके अलावा जितना प्रॉफिट बच सकता है और उसका डिस्ट्रीब्यूशन ठीक से नहीं कर रही हैं या उससे ज़्यादा बड़े सपने दिखाकर आपको ज़्यादा प्रॉफिट ऑफर कर रही हैं, तो ऐसी कंपनी में मार्केट से आउट हो जाती है। भारत जैसे देश में कोई भी व्यापार जब आता है ना, तो वहाँ एक तरह से तहलका मच जाता है। तो नोन और अननोन दोनों तरह के लोग मिलकर काम करना शुरू करते हैं। ऐसी कंपनीज जो ऑलरेडी एस्टेब्लिश हैं वो काम करती हैं और नई नई कंपनीज जो बड़े विजन को लेकर आती हैं लेकिन उनके काम करने का नेटवर्क और सिस्टम और डिस्ट्रीब्यूशन बिल्कुल ठीक नहीं होता। मतलब एक गैर इरादतन वो ऐसे व्यापार को करना चाहती हैं कि जिसमें उनको लगता है कि हम लोगों को बहुत जल्दी बड़ा बना देंगे। इसीलिए इस बिजनेस को स्कैम कहा जाता है। वास्तविकता में डायरेक्ट सेलिंग बिजनेस जो है ना, वो स्कैम नहीं है, वो एक सोचा समझा बिजनेस मॉडल है जहां पर बिजनेस में मैन्युफैक्चरर से कंज्यूमर तक प्रोडक्ट डायरेक्ट पहुंचा के और बीच के सारे खर्चे का डिस्ट्रीब्यूशन अपने ही साथियों के साथ बांट लिया जाता है, क्योंकि अपने ही रिटेलर को हम डिस्ट्रीब्यूटर कहते हैं। हाँ, एक बात बहुत बड़ी है यहाँ पर, वो क्या है कि यहाँ पर जो लोग अचीवर्स होते हैं ना, वो उन चीज़ों को इतनी आसानी से बताते हैं कि मैंने मर्सिडीज अचीव कर ली, मैंने ऑडी अचीव कर ली, मैंने जैगवार अचीव कर ली, मैंने बहुत बड़ा पैसा कमाया, मेरे बड़े बड़े चेक्स, मेरे बड़े बड़े इंसेंटिव, मेरे बड़े बड़े ट्रिप्स, इन चीज़ों को दिखाते हैं, लेकिन इसके पीछे की गई मेहनत को नहीं दिखाते हैं। डायरेक्ट सेलिंग इंडस्ट्री में बहुत बड़े बड़े नाम हैं। deepak बजाज जी को आप जानते हैं, sonu sharma जी को आप जानते हैं, हर्षवर्धन जी को जानते हैं। ये वो लोग हैं जिन्होंने डायरेक्ट सेलिंग इंडस्ट्री में बहुत अधिक पैसा कमाया है, लेकिन इनके अंदर कुछ ऐसी खास विशेषताएं हैं जिसकी वजह से डायरेक्ट सेलिंग इंडस्ट्री में बहुत आगे बढ़े। Number one, they are good learner. ये बहुत अच्छे लर्नर हैं, इन्होंने चीज़ों को बहुत अच्छे से सीखा है, समझा है। They are good networker, इन्होंने बहुत बेहतरीन लोगों की टीम का गठन किया है, अपनी टीम में बेहतर लोगों को लिया है और लेने के बाद लगातार उनको मोटिवेटेड किया है। They are good speaker, ये बहुत बेहतर वक्ता भी हैं, इसीलिए एक व्यक्ति के माइंड को फ्रेश करने का या रिफ्रेश करने का या माइंड में सही बात को फीड करने का जो काबिलियत है इनके अंदर भरपूर है। ये वो लोग हैं जिन्होंने अपनी लाइफ के 10 साल, 12 साल, 15 साल, 20 साल, 25 साल इन्वेस्ट किए डायरेक्ट सेलिंग इंडस्ट्री में। दुर्भाग्यवश डायरेक्ट सेलिंग इंडस्ट्री में टॉप लीडर्स द्वारा इन सभी चीज़ों को इतना आसान बताया जाता है कि हर व्यक्ति को लगता है कि मैं भी ये चीज़ अचीव कर सकता हूँ। तो फ्रेंड, ऐसा तो बिजनेस में भी नहीं होता। एक ही तरीके के सेम इंडस्ट्री में बहुत सारे लोग बिजनेस का छोटा आकार चलाते हैं, कुछ लोग उससे थोड़ा बड़ा आकार चलाते हैं और कुछ लोग इंडस्ट्री के किंग बन जाते हैं। ये डिपेंड करता है कि किसने कितना समय, कितनी मेहनत, कितना एफर्ट, कितने नॉलेज, कितना एक्सपर्टीज़ उसमें इन्वॉल्व किया है। तो ये आपके ऊपर निर्भर करता है कि डायरेक्ट सेलिंग इंडस्ट्री में आप यदि सफलता हासिल करना चाहते हैं तो सबसे पहले ज़रूरत है सही तरीके से सही कंपनी का सिलेक्शन करने की। सही कंपनी का सिलेक्शन करने के बाद ज़रूरत है उस कंपनी के बिजनेस मॉडल को समझने की। बिजनेस मॉडल को समझने के बाद सही तरीके से अपनी टीम को बिल्ड करने की, बिना किसी नकली भ्रम, बिना किसी नकली सपने को बताए लोगों को अपने साथ जोड़ने की और ये समझाने की कि वास्तविकता में एक मेहनत का बिजनेस है। यदि आप मेहनत करने के लिए तैयार हैं तो आप भी सब कुछ हासिल कर सकते हैं। ये सपनों का व्यापार नहीं, ये वास्तविकता में मेहनत का व्यापार है। इसके अलावा आपके मन में कोई भी प्रश्न या सुझाव है डायरेक्ट सेलिंग इंडस्ट्री को लेकर तो मेरा रिक्वेस्ट है उसको कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। कोई भी इंफॉर्मेटिव वीडियो मिस ना हो उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं डॉक्टर अमित माहेश्वरी आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूँ। जय हिंद, जय भारत।